Hello friends, welcome to the UPSC analyser. तो आज हम नाइनटीन्थ DECEMBER का INDIAN EXPRESS डिस्कस करेंगे। If you are liking this analysis then please like, share and subscribe. यहाँ पर फर्स्ट न्यूज़ है, youth beaten to death after alleged sacrilege bid at Golden Temple. तो सेक्रीलेज का यहाँ पर मतलब होता है किसी भी रिलीजियस थिंग या ऑब्जेक्ट को यहाँ पर डिसरिस्पेक्ट के साथ ट्रीट करना। तो youth was beaten to death Saturday at the Golden Temple in Amritsar after being accused of a sacrilege attempt. अब यहाँ पर कुछ टर्म्स हैं, उनके हम मीनिंग देख लेते हैं। तो संगत का मतलब होता है डिवोटीज़। रिसाइटेशन ऑफ सोदा रहरास साहिब, इसको इवनिंग प्रेयर्स रेफर करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर गुटका बताया गया है, तो ये क्या होता है? A book containing verses from the Gurbani, तो यहाँ पर उसको गुटका बोलते हैं। बाकी सरोवर आपको पता होगा होली टैंक होता है। तो इसमें ये कुछ टर्म्स इंपॉर्टेंट था, आई होप आपको समझ आ गया हो। इसके अलावा सेकंड न्यूज़ ये है कि यहाँ पर फाउंडेशन स्टोन ले किया गया है गंगा एक्सप्रेस वे का, जो कि स्ट्रेच करेगा from the Meerut to Prayagraj. तो addressing a rally in Shahjahanpur after laying the foundation stone of the 594 kilometre Ganga expressway stretching from Meerut to Prayagraj. अब हम यहाँ पर नेक्स्ट न्यूज़ डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर आईटी सर्चेस किए गए हैं, जो भी अखिलेश जो हैं उनके आसपास के जो लोग होंगे, उनके जाने पहचानने वाले लोग होंगे, यहाँ पर एसपी के लीडर हैं, उनके यहाँ पर घरों पे आईटी सर्चेस किए गए हैं। तो बेसिकली इससे क्या होता है, जब सर्चेस कराए जाते हैं इलेक्शन से जस्ट पहले, तो ऐसा लगता है जो ये एजेंसीज़ है ये behest of the ruling party काम कर रहे हैं, जिसकी वजह से इनकी जो ट्रांसपेरेंसी है, इनकी जो इमेज है इंडिपेंडेंस की, वो इरोड होती है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट इशू है और ऐसा बहुत बार देखा गया। फॉर एग्जांपल यहाँ पर वेस्ट बंगाल के इलेक्शन से पहले भी ये बात देखी गई थी, इससे पहले तमिलनाडु के इलेक्शन से पहले ये भी ये बात देखी गई थी, और अभी यूपी के इलेक्शन से पहले भी ऐसा देखा जा रहा है कि यहाँ पर आईटी एजेंसीज़ का यूज़ किया जा रहा है। हो सकता है कि ज़रूरत हो यहाँ पर यूज़ करने के लिए, लेकिन जब एक बार ये पैटर्न बढ़ने लगता है हर इलेक्शन से पहले, तो फिर यही माना जाता है जो एजेंसीज है वो इंडिपेंडेंट नहीं है और इनकी कोई भी अकाउंटेबिलिटी नहीं है, ये behest of the ruling party काम कर रहे हैं। तो days before the Tamil Nadu polls in April this year, the IT search premises of DMK chief M K Stalin's daughter. इससे पहले यहाँ पर वेस्ट बंगाल में CBI summoned Rujira Banerjee, wife of Mamata Banerjee nephew Abhishek Banerjee. तो ये कुछ केसेस हैं, आगे हम चलते हैं। यहाँ पर और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पर उड़ान की बात की गई है। उड़ान स्कीम क्या है? तो ये राजस्थान की है। तो for all the women and adolescent girls of Rajasthan a scheme of free distribution of sanitary napkins. तो यहाँ पर सैनिटरी नैपकिन्स फ्री दी जाएगी और ये उड़ान स्कीम है और ये राजस्थान की है। आगे चलते हैं। यहाँ पर कोल्ड डे डिफाइन किया गया है कि कोल्ड डे की डेफिनेशन क्या होती है। तो cold day is recorded when the minimum temperature at station in the plain is less than और इक्वल टू 10 डिग्री सेल्सियस। तो यहाँ पर टेम्परेचर या तो 10 डिग्री से कम हो जाए या तो 10 डिग्री हो जाए, या तो जो टेम्परेचर है जो वहाँ का नॉर्मल टेम्परेचर रहता है उससे 4.5 टू 6.4 डिग्रीज तक कम हो जाए तो उसको भी कोल्ड डे बोलेंगे। तो यहाँ पर टेम्परेचर 4.5 या 6.4 डिग्री तक कम हो जाए नॉर्मल डे के कंपैरिजन में तो उसको भी कोल्ड डे बोलेंगे, या टेम्परेचर अगर 10 से कम पहुँच जाए तो उसको भी कोल्ड डे बोलेंगे। तो यहाँ पर बेसिकली दो कंडीशन और दोनों एंड में है। तो cold is recorded when the minimum temperature at station in the plains is less than और equal to 10 degree Celsius and the maximum temperature at the station is 4.5 to 6.4 degrees less than normal. आगे चलते हैं। यहाँ पर बात की गई एक चर्च की, तो वेलनकन्नी चर्च ये है तमिलनाडु में। तो Velankanni in Tamil Nadu, the church is noted pilgrimage spot for Christians specially Catholics. आगे चलते हैं।
अब यहाँ पर फाइव सेंट्रल एशियन जो कंट्रीज़ हैं उनके फॉरेन मिनिस्टर्स के साथ इंडिया मीटिंग करने वाला है। तो amid concerns over human rights as well as humanitarian situation in Afghanistan. तो बेसिकली यहाँ पर जो बात होगी वो अफगानिस्तान की सिचुएशन के ऊपर होगी कि अफगानिस्तान में कैसे एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस की सिचुएशन हो रखी है। न्यू दिल्ली जैसे अफगानिस्तान को लेकर अपने यहाँ पर नेबर्स के साथ इंगेज करने की कोशिश कर रहा है, यहाँ पर जो अफगानिस्तान के साथ जो बाउंड्री टच करते हैं उनके साथ भी यहाँ पर इंगेज करने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान भी बेसिकली इंगेज करने की कोशिश कर रहा है मुस्लिम कंट्रीज़ के साथ। तो amid concerns over human rights as well as humanitarian situation in Afghanistan, New Delhi and Islamabad are engaging each on its own track. और जो हमको लगता है हमारे की पार्टनर्स है रीजन में, हम उसके साथ इंगेज करने की कोशिश कर रहे हैं, और पाकिस्तान को लगता है वो जैसे इंगेजमेंट कर सकता है वहाँ पर पाकिस्तान इंगेज करने की कोशिश कर रहा है। लेकिन इंडिया को भी मीटिंग रखता है रिगार्डिंग अफगानिस्तान, जैसे कि हमने एन एस की मीटिंग की थी और उसमें हमने पाकिस्तान को भी इन्वाइट किया था, लेकिन पाकिस्तान ने आने से मना कर दिया था। External Affairs Minister S Jaishankar will host the third meeting of the India Central Asia Dialogue in New Delhi Sunday. तो यहाँ पर जो जो भी सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ है वो सब आ रहे हैं, और सेंट्रल एशियन में जो तीन कंट्रीज़ है वो अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, इसीलिए ये तीन कंट्रीज़ और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान, तजाकिस्तान, ये तीन जो कंट्रीज़ हैं ये यहाँ पर अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। तो Sunday's conference here will also set the stage for the presence of the leaders of these five Central Asian nations. इसके अलावा रिपब्लिक डे में ये जो पांचों कंट्रीज़ हैं उनको हम इन्वाइट करेंगे एज चीफ गेस्ट। साथ ही में जो पाकिस्तान है वो पैरेलली इंगेज करने की कोशिश कर रहा है। तो sources said that Delhi's outreach is to the five Central Asian countries who have deep stakes in the stability of Afghanistan, while Pakistan is trying to rally the support of Islamic countries. तो जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज़ हैं उसमें जो भी मेंबर कंट्रीज़ हैं तो यहाँ पर पाकिस्तान उनके साथ इंगेज करने की कोशिश कर रहा है। आगे चलते हैं। मिशन 22 ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो है नहीं, पर हम देख लेते हैं। तो with elections to the UP assembly slated for early next year, the Lok Sabha MP from Hyderabad, तो ये बात की गई ओवैसी की, has been campaigned hard in the state as part of its Mission 22 with a key pitch of organizing the Muslim community as a political force. तो मुस्लिम कम्युनिटी को यहाँ पर यूनाइट करने के लिए इनका मिशन 22 है। यहाँ पर अग्नि प्राइम मिसाइल को टेस्ट किया गया है। तो Defence Research and Development Organisation on Saturday successfully tested the new generation nuclear capable, तो new generation nuclear capable ballistic missile Agni Prime, और ये कहाँ से टेस्ट की गई है? From the A P J Abdul Kalam island of the coast of Odisha. ये सेकंड टाइम है कि सरफेस टू सरफेस मिसाइल का टेस्ट किया गया। तो यहाँ पर आपको कुछ फैक्ट्स पता चल गए कि ये जो अग्नि प्राइम है ये बैलिस्टिक मिसाइल है, न्यूक्लियर केपेबल है और ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। Agni Prime new generation advanced variant है अग्नि क्लास ऑफ मिसाइल्स का, और इसकी जो रेंज है वो है हज़ार से लेकर दो हज़ार किलोमीटर तक। आगे चलते हैं, यहाँ पर ये हम डिस्कस कर लेते हैं। एक ड्रग का नाम यहाँ पर बताया गया है जो कि यहाँ पर ब्रेस्ट कैंसर को ट्रीट करने के लिए यूज़ होती है। इंडिया में अभी उसका अप्रूवल नहीं मिला है। इसका नाम है न्यू ड्रग कॉल्ड सेकेटुजुमाब गोवाइट कैनोर, जिसको ट्रॉडले के नाम से भी जाना जाता है, और ये ब्रेस्ट कैंसर के लिए ड्रग है। इसको अभी इंडिया में अप्रूवल नहीं मिला है, लेकिन यूएसएफडीए ने इसको अप्रूवल दे दिया है। तो इसका नाम है सेकेटुजुमाब गोविटेकेनोर। आगे चलते हैं।
Over fifty percent of fail class eleven test अब यहाँ पर जिन बच्चों ने ऑनलाइन क्लासेस की थी, जब उनको यहाँ पर ट्वेल्थ में प्रमोट तो कर दिया गया, मास प्रमोशन हुआ, लेकिन जब उनका एग्जाम लिया गया क्लास इलेवन के सिलेबस का, तो लगभग पचास परसेंट बच्चे ऐसे थे जो कि फेल करके अपना टेस्ट से। तो इससे ये पता चलता है जो बच्चे यहाँ पर रूरल एरिया में थे उनको यहाँ पर डिजिटल डिवाइसेस नहीं मिली, जिसकी वजह से वो ऑनलाइन क्लासेस को एक्सेस नहीं कर पाए, और हमें ये देखने को मिल रही है सिचुएशन। तो Telangana higher education department is reviewing the effectiveness of its online classes after more than half the intermediate students failed the first year और class eleventh exam. The students are now in class twelfth. तो उनको प्रमोट तो पहले ही कर दिया गया था, लेकिन जब टेस्ट लिया गया क्लास इलेवंथ के सिलेबस पे तो लगभग फिफ्टी परसेंट बच्चे ऐसे थे जो कि फेल हो चुके हैं। तो the exams for the first serious test after education institution closed on March twenty five last year. The results indicate a serious loss of learning. तो हमें यही पता चल रहा है कि बहुत ज़्यादा लॉस ऑफ लर्निंग हुआ है। तो majority of the students who failed are from government junior colleges living in rural areas, क्योंकि रूरल एरियाज में यहाँ पर नेटवर्क भी नहीं आते हैं, ऐसे में उनको प्रॉपर एक्सेस नहीं मिल पाई। घर में कभी कभी स्मार्टफोन होता भी है लेकिन बच्चों को उसकी एक्सेस नहीं मिल पाती है। तो यहाँ पर एक्सेस की भी प्रॉब्लम थी, जिसके चलते बच्चे यहाँ पर ऑनलाइन एजुकेशन क्लास अटेंड नहीं कर पाए, और हमें ये देखने को मिल रहा है कि कितना ज़्यादा लॉस ऑफ लर्निंग हुआ है। यहाँ पर एक बुक का नाम है लाल सलाम, ये डेब्यू नॉवल है union minister for women and child development Smriti Irani की, और यहाँ पर seventy six C R P F personnel जो कि मारे गए थे छत्तीसगढ़ के दांतेवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में माओइस्ट के साथ डील करते वक्त, तो ये उसके ऊपर बेस्ड है। आगे चलते हैं, यहाँ पर रूल 256 की बात की गई, बाकी इस आर्टिकल में कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, तो हम रूल रूल 256 देख लेते हैं, हम इससे पहले भी देख चुके हैं। तो rule 256 suspension of member से डील करता है। द चेयरमैन में, तो चेयरमैन को अगर लगता है जो कोई भी मेंबर अगर उसने यहाँ पर अथॉरिटी ऑफ द चेयर को डिसरिगार्ड किया है या तो फिर जो रूल है काउंसिल को उसको यहाँ पे अब्यूज़ किया है, तो यहाँ पर जो चेयरमैन है उसका यहाँ पर उस मेंबर को नेम कर सकता है, फिर उसके रिगार्डिंग एक मोशन पास हो सकता है। तो if a member is so named by the chairman he shall forthwith put the question on a motion being made, no amendment, adjournment और debate being allowed that the member be suspended from the service of the council. तो मेंबर को यहाँ पर काउंसिल से सस्पेंड कर दिया जाएगा for the remainder part of the session. इसके अलावा जो काउंसिल है वो किसी भी टाइम पे जो भी ये मोशन है उसको टर्मिनेट भी कर सकती है। A member suspended under this rule shall forthwith quit the precincts of the council. तो आई होप आपको समझ आ गया रूल 256 है जो यहाँ पर मेंबर के सस्पेंशन से डील करता है, और जो चेयरमैन है उसको अगर लगता है कि यहाँ पर किसी मेंबर ने अथॉरिटी को डिसरिगार्ड किया है चेयर की, इसके अलावा यहाँ पर हाउस के रूल्स को अब्यूज़ किया है, तो उसके लिए एक मोशन को यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। और एक बार अगर मोशन इंट्रोड्यूस हो जाता है और पास हो जाता है तो उस मेंबर को यहाँ पर सस्पेंड कर दिया जाता है for the remainder part of the session. लेकिन जो काउंसिल है वो किसी भी टाइम जो भी मोशन यहाँ पर बनाया गया है, मोशन बीइंग मेड, उसको यहाँ पर इस सस्पेंशन को टर्मिनेट भी कर सकती है। यहाँ पर जो फर्स्ट स्पीकर थे वो थे 1951 में its first speaker G V Mavalankar, तो ये आपको पता होना चाहिए। बाकी यहाँ पर एक आर्टिस्ट का नाम बताया गया जिन्होंने यहाँ पर पार्लियामेंट के बाहर ये महात्मा गांधी का स्टैचू ये भी इन्होंने बनाया है, और इसके अलावा यहाँ पर जो स्टैचू ऑफ यूनिटी है ये भी इन्होंने बनाया, तो वो हम नाम देख लेते हैं, राम वी सुतार।
तो the Gandhi statue of the Mahatma in a meditative pose was going to be his first creation inside the parliament complex. तो इनकी फर्स्ट क्रिएशन थी ये जो गांधी स्टैचू है जो कि पार्लियामेंट के में लगा हुआ है। In numerous interview Sutar said that recreating the peaceful expression of Mahatma Gandhi face was an immense challenge. इसके अलावा यहाँ पर सरदार वल्लभ भाई पटेल का जो स्टैचू है गुजरात में, वो भी उसके आर्टिस्ट भी यही हैं। आगे चलते हैं, under age marriage policing no answer. तो यहाँ पर जो लीगल एज, लीगल एज मैरिज की बढ़ाई जा रही है, अट्ठारह साल से इक्कीस साल किया जा रहा है और ये जया जेटली पैनल के रिकमेंडेशन पे किया जा रहा है। तो ये कितना सही है, इसमें क्या प्रॉब्लम्स है वो भी हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। अगर social problems could be solve so easily, अगर जो सोशल प्रॉब्लम्स उनको इतनी आसानी से दूर किया जा सकता कि बस एक लॉ लेकर आया जाता और यहाँ पर जो सोशल प्रॉब्लम है वो इरेडिकेट हो जाती, तो ऐसा नहीं होता है। तो इस social problems could be solve so easily, India would not be one of the most malnourished nations in the world, its women among the most anaemic, its sex ratio skewed. तो इतनी सारी प्रॉब्लम्स हैं, इन सबके लिए लॉ लेकर आया जा सकता है अगर लॉ से ही सारी प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। तो proposal can be faulted on two accounts. तो ये जो प्रपोजल है दो अकाउंट्स में यहाँ पर फॉल्टेड है। पहला ये, it does not focus on what really matters to ensure it. यहाँ पर अगर हमें मैरिजेबल एज में डिले करना है तो उसके लिए करने की क्या ज़रूरत है, सिर्फ लॉ लाने से कुछ नहीं होगा। जो फैक्टर्स डिराइव कर रहे हैं इस बात को कि यहाँ पर जो मैरिजेबल एज है वो डिले नहीं हो रही, तो उन फैक्टर्स में चेंज करने की ज़रूरत है। And that it ignores the harms of such legislation. और अगर ऐसा ही लेजिस्लेशन आ जाता है तो इससे नुकसान क्या होने वाला है। तो मिनिमम एज जो मैरिज की थी वो अट्ठारह साल की गई थी नाइनटीन सेवेंटी एट में शारदा एक्ट में अमेंडमेंट करके, तो उस समय पंद्रह साल हुआ करती थी, फिर पंद्रह साल से अट्ठारह साल किया गया था। क्लियरली अट्ठारह साल भी जब यहाँ पर एज की गई तो ऐसा तो नहीं है कि अट्ठारह साल से कम उम्र की लड़कियों की शादी होना बंद हो गई, शादियाँ फिर भी होती थी। अगर हम डेटा देखें तो अभी भी लगभग तेईस परसेंट लड़कियाँ ऐसी है जिनकी यहाँ पर अट्ठारह साल से कम उम्र में शादी हो जाती है। There is now substantial evidence that the two factors which led organically to is access to secondary education for girls and reduction in poverty. अगर यहाँ पर मैरिजेबल एज में हमें डिले करना है तो हमें यहाँ पर दो फैक्टर्स पे काम करने की ज़रूरत है। पहला ये कि सेकेंडरी एजुकेशन फॉर गर्ल्स के लिए हमें एक्सेसिबल करना है और दूसरी बात यहाँ पर पॉवर्टी को रिड्यूस करना है। तो हमें इन दो फैक्टर्स को लेकर काम करने की ज़रूरत है। जिन लड़कियों ने यहाँ पर बारह या उससे साल उससे ज़्यादा साल की एजुकेशन ली होती है वो लगभग यहाँ पर पाँच साल बाद शादी करती हैं अगर उन लड़कियों से कंपेयर किया जाए जिन्होंने कोई भी एजुकेशन नहीं ली होती है। Our experience shows that girls drop out of schools for various reasons. अब यहाँ पर जो गर्ल्स हैं वो क्यों ड्रॉप आउट करती हैं स्कूल से? अनअवेलेबिलिटी ऑफ सेकेंडरी स्कूल्स, तो यहाँ पर सेकेंडरी स्कूल्स को लेकर एक्सेस नहीं होती, lack of separate toilets in schools, no facilities for menstrual hygiene, sexual harassment, making travel unsafe. तो इन फैक्टर्स पे काम करने की ज़रूरत है। तो उसके बाद जो मैरिजेबल एज है वो अपने आप यहाँ पर डीले हो जाएगी, उसके लिए लॉ लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऑक्सफैम इंडिया ने यहाँ पर डॉक्यूमेंट किया है कि इंडिया में जो early marriage of girls case है वो क्यों होता है, तो यहाँ पर कुछ हमें फैक्टर्स पता चले हैं। तो it range from poverty and school drop outs to elopement और फियर। अब यहाँ पर जो गर्ल्स हैं उनके यहाँ पर प्रेस्टीज से जोड़ा जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पर घर वालों को ऐसा होता है कहीं इलोप ना हो जाए, जिसकी वजह से वो लोग शादी पहले ही कर देते हैं। तो इलोपमेंट और fear of elopement of girls. इसके अलावा यहाँ पर जो बॉयज़ फैमिली होती है उनको ऐसा लगता है कि हमें वांटिंग फ्री लेबर, उनको एक फ्री लेबर की ज़रूरत होती है जो कि उनके घर का काम करे, तो इसीलिए वो लड़कों की शादी भी जल्दी कर देते हैं। पेट्रियार्कल नॉर्म्स की वजह से ऐसा हो रहा है कि जल्दी शादियाँ हो रही हैं।
तो patriarchal norms focused on a girl's chastity come together with poverty. तो यहाँ पर एक तो पेट्रियार्कल नॉर्म्स है, इंडिया की सोसाइटी का ये एक सेलिएंट फीचर है कि इंडिया की सोसाइटी जो है वो पेट्रियार्कल है, उसके चलते यहाँ पर पॉवर्टी, फिर यहाँ पर सेकेंडरी एक्सेस नहीं होना, सेकेंडरी एजुकेशन को लेकर एक्सेस नहीं होना, तो ये सारे फैक्टर्स कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं कि यहाँ पर लड़कियों की शादी जल्दी उम्र में कर दी जाती है। तो N F H S four data shows that sixty three percent of the girls got married before the age of twenty one. अगर हम नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का डेटा देखें तो हमें ये पता चलता है इक्कीस साल से कम उम्रों में लगभग सिक्सटी थ्री परसेंट लड़कियों की शादी हो जाती है। तो अगर ये बार एक ये वाला लॉ अगर आ जाता है और यहाँ पर ट्वेंटी वन ईयर्स कर दी जाती है एज, तो ये सारी शादियाँ होंगी तो फिर भी, लेकिन अंडरग्राउंड तरीके से होंगी। तो criminalising only ensures that the phenomena of early marriages is driven underground unless the causes are remove. तो जब तक आप इन कॉजेज को रिमूव नहीं करते तब तक शादियाँ तो होंगी, बस वो अंडरग्राउंड होने लगेंगी। और अगर जो शादियाँ हैं वो अंडरग्राउंड तरीके से होने लगी तो यहाँ पर जो मैरिड गर्ल्स को राइट मिलने चाहिए वो मिलना बंद हो जाएंगे। तो it also puts a question mark on the right married girls are entitled to, such as property rights, compensation, insurance if they were to be widowed. तो ये सब मिलना बंद हो जाएगा अगर यहाँ पर जो शादियाँ वो अंडरग्राउंड होने लगी, रजिस्ट्रेशन उनका बंद हो गया। तो in fact empowering the young with information, sexual health services, higher education and linkages to income can delay the age of marriage without any caution. तो बिना फोर्स के साथ अगर हम मैरिजेबल एज में डिले कराना चाहते हैं तो यहाँ पर हमें विमेन को एम्पावर करने की ज़रूरत है, सेक्सुअल हेल्थ सर्विसेज देने की ज़रूरत है, उनको यहाँ पर सेकेंडरी एजुकेशन के लिए एक्सेस देने की ज़रूरत है। और इनकम जब बढ़ेगी तो अपने आप ही जो डिले इन मैरिजेबल एज है वो अपने आप ही आगे बढ़ता चला जाएगा। The current P C M A law prohibits marriage under the age of eighteen. तो अट्ठारह साल से कम की शादियों को यहाँ पर जो prohibition of child marriage act है वो यहाँ पर प्रोहिबिट करता है, लेकिन उसको वॉइड नहीं मनाता है। वो इतनी फ्लेक्सिबिलिटी इसीलिए रखी गई है क्योंकि अगर यहाँ पर किसी भी माइनर की शादी हो जाती है तो उसके जो मैरिटल होम में राइट्स हैं वो प्रिजर्व रहें, जिसके चलते किसी भी ऐसी शादी को वॉइड नहीं डिक्लेयर किया जाता, लेकिन हाँ इलीगल वो होती है। लेकिन अगर यहाँ पर माइनर हाउस होल्ड से कोई पिटीशन फाइल कर दे तो उसको वॉइड डिक्लेयर किया जा सकता है, लेकिन वैसे एज सच वॉइड नहीं होती है। तो what happens to the right of girls married under eighteen in these states. अब कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जैसे कि कर्नाटका, हरियाणा, उन्होंने कुछ स्टेट लेवल अमेंडमेंट अमेंडमेंट्स लेकर आए हैं और उनका ये कहना है जो अंडर एटीन मैरिजेज हैं वो इलीगल के साथ साथ वॉइड भी हैं। तो ऐसे स्टेट में जिन लड़कियों की शादी अट्ठारह से पहले हो जाती है तो उनके तो सारे राइट्स ही यहाँ पर कर्ब कर दिए जाएंगे। आगे चलते हैं। पाकिस्तान, ये मैंने आपको बता दिया पाकिस्तान क्या कर रहा है, मुस्लिम कंट्रीज का सपोर्ट लाने की कोशिश कर रहा है रिगार्डिंग अफगानिस्तान। तो Pakistan is rallying Muslim countries to help Afghanistan stave off an economic and humanitarian disaster while also cajoling the neighbourhood countries new Taliban rulers to soften the image abroad. तो यहाँ पर जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन है तो यहाँ पर उनके साथ कोऑपरेट करने की कोशिश कर रहा है, जो कि 57 मेंबर बॉडीज़ है। तो वहाँ के लोग आएंगे और पाकिस्तान में डिस्कस करेंगे कि अफगानिस्तान की सिचुएशन को लेकर क्या करने की ज़रूरत है। यहाँ पर जो टाइफून रे है ये है आया है फिलीपींस में, तो टाइफून राय रे जो भी आप इसको प्रोनाउंस करो। आगे चलते हैं, Hong Kong official seek to boost turnout in first patriot selection. अब ये जो हांगकॉन्ग है ये वन कंट्री टू सिस्टम्स के अंडर यहाँ पर ब्रिटिश ने चाइनीज़ को हैंड ओवर किया था, लेकिन जो चाइना है वो यहाँ पर जो भी डेमोक्रेसी है उसको यहाँ पर कर्ब करने की कोशिश कर रहा है। इसके अलावा चाइना एक पिछले साल लॉ भी लेकर आया था, तो a new law that came into effect last year has made it mandatory for Hong Kong legislative council candidates. तो यहाँ पर हांगकांग लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो भी कैंडिडेट्स होंगे उनको यहाँ पर वेटिंग प्रोसेस के थ्रू जाना पड़ेगा खुद को प्रूव करने के लिए कि वो पेट्रियट्स हैं, तभी वो यहाँ पर कैंडिडेट्स बन सकते हैं। इसके अलावा लॉ ने जो डायरेक्ट इलेक्शन से लोग आएंगे उनको यहाँ पर कम कर दिया है और यहाँ पर जो बीजिंग होगा वो यहाँ पर ज़्यादा लोगों को नॉमिनेट करेगा, जिसकी वजह से यहाँ पर जो बीजिंग के लॉयलिस्ट हैं वो ज़्यादा होंगे असेंबली में। तो this is resulted in calls for a boycott, इसीलिए हांगकांग में लोग यहाँ पर बोल रहे हैं कि इलेक्शंस को हमें बॉयकॉट करना है। ऐसे में जो चाइना है वो चाह रहा है कि वोटर टर्नआउट बढ़े ताकि यहाँ पर चाइना की लेजिटिमेसी देख सके हांगकांग में। किलर रोबोट्स, अब किलर रोबोट्स आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर काम करते हैं, वो खुद ही डिसीजन ले लेते हैं कि उनको यहाँ पर अटैक करना है नहीं करना है। तो killer robots, drones, guns and bombs that decide on their own with artificial brains. तो बेसिकली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरह काम करते हैं, कोई भी ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा और ये खुद में ही डिसाइड करेंगे कि कुछ करना है या नहीं करना है। तो अब इसी बात पर डिस्कशन है क्या किलर रोबोट्स को यहाँ पर बैन कर देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एथिकल कंसर्न्स आ जाते हैं। हो सकता है किलर रोबोट यहाँ पर डिफ्रेंशिएट ना कर पाए सिविलियंस और यहाँ पर टेररिस्ट के बीच में। तो this year for the first time a majority of the 125 nations that belong to an agreement called the Convention on Certain Conventional Weapons said they wanted curbs on killer robots. अब किलर रोबोट्स का अगर हम यहाँ पर टेक्निकल नाम देखें तो उसको बोलते हैं लीथल ऑटोनॉमस वेपन सिस्टम्स। लेकिन यूएस और रशिया जो कि किलर रोबोट्स बना रहे हैं बेसिकली वो चाहते हैं कि इनके ऊपर कर्ब ना हो, but they were opposed by members that are developing these weapons, most notably the US and Russia. अब convention on certain conventional weapons इसी की बात करते हैं जो कि ये बोलता है कि हमें बैन या रेस्ट्रिक्ट कर देना चाहिए वेपन्स जिसकी वजह से अननेसेसरी, अनजस्टिफिएबल, इनडिस्क्रिमिनेट सफरिंग हो सकती है। तो ऐसी किसी भी चीज़ को हमें बैन करना चाहिए। तो convention has no provisions for killer robots, लेकिन कन्वेंशन में अभी किलर रोबोट्स को लेकर कोई भी प्रोविजन नहीं है, but they are widely considered to be weapons that make decisions with little और नो ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट। तो किलर रोबोट्स यहाँ पर कोई भी डिसीजन लेंगे उसमें कोई भी ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा, ये रोबोटिक्स, एआई और इमेज रिकॉग्निशन के बेसिस पे ही डिसीजन लेंगे। तो मशीन कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकती है an adult from a child, a fighter from a civilian, a hostile combatant from a wounded और सरेंडरिंग सोल्जर। तो यहाँ पर ये कैसे डिफ्रेंशिएट करेगी? तो ऐसे कुछ एथिकल कंसर्न्स है जिसके चलते यहाँ पर बात की जा रही है कि किलर रोबोट्स को यहाँ पर बैन कर देना चाहिए। अब ये जो पवन हंस है इसका डिसइन्वेस्टमेंट हो रहा है, तो centre is selling its entire 51% stake in Pawan Hans. इसके अलावा जो state run oil and natural gas corporation है वो भी अपना 49% यहाँ पर जो है उसने सेल पर डाल दिया है। तो government has received an undisclosed number of financial bids for sale of its stake in the Pawan Hans, moving the disinvestment process of the ailing helicopter operator at the last stage. अब ये जो हेलीकॉप्टर सर्विसेज है पवन हंस, ये बेसिकली यहाँ पर ओएनजीसी को हेलीकॉप्टर सर्विसेज प्रोवाइड करता था for the exploration services to the ONGC and to the India's north east.
अब यहाँ पर इनके ऊपर कुछ ऐसे चार्जेस थे कि उन्होंने चाइना की रैंकिंग को बूस्ट करने के लिए यहाँ पर ease of doing business index में कुछ डेटा इंटीग्रिटी के साथ इन्होंने खिलवाड़ किया था। तो IMF MD Kristalina Georgieva was accused of putting undue pressure on World Bank staff in 2017 to alter data in its doing business. तो अब तो डूइंग बिजनेस रिपोर्ट को बंद ही कर दिया गया है। इसके चलते जो आईएमएफ है वो कुछ यहाँ पर इंस्टीट्यूशनल सेफगार्ड्स को इंश्योर करने की बात कर रहा है। तो IMF staff in October but said it would consider additional steps to ensure the strength of institutional safeguards. तो आपको बस इतना पता होना चाहिए कि जो ease of doing business index है जो कि वर्ल्ड बैंक निकालता था, फिर इसके ऊपर ऐसे एक्यूजेशन एक्यूजेशंस आए थे कि इस इंडेक्स का यूज़ किया गया चाइना की रैंकिंग को बूस्ट करने के लिए, और इसमें सबसे बड़ा रोल था आईएमएफ की एमडी उस समय के क्रिस्टलिना जॉर्जेवा का, उस समय वर्ल्ड बैंक की डायरेक्टर थी, अब ये आईएमएफ की एमडी हैं। इसीलिए अब नए इंस्टीट्यूशनल सेफगार्ड्स यहाँ पर इंश्योर किए जाएंगे। अंडर सी डेटा केबल डाला जाएगा टू एशिया, और यहाँ पर मेटा और गूगल का सबसे इंपॉर्टेंट रोल है। तो गूगल की यहाँ पर पेरेंट कंपनी अल्फाबेट है और यहाँ पर जो मेटा है ये फेसबुक की पेरेंट कंपनी है। अभी अंडर सी डेटा केबल्स क्यों डाल रहे हैं? क्योंकि उससे जो डेटा है वो इनक्रिप्टेड रहेगा और जो चाइना है वो किसी भी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को नहीं ले सकेगा। तो companies committed to protect the privacy and security of America's data, particularly against China's intelligence operations. The cables are secure and data is protected through advanced encryption. तो यहाँ पर डेटा प्रोटेक्ट रहे, अमेरिका की जो प्राइवेसी है वो मेंटेन रहे, जिसके चलते यहाँ पर अंडरग्राउंड केबल्स डाले जाएंगे। तो आई होप आपको आज का न्यूज़पेपर समझ आ गया। If you like the video then please like, share and subscribe. Thank you and have a nice day.